नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। राजस्थान की खबरों पर नजर डालेंगे। राजस्थान में अब 2022 और 23 budget की घोषणाओं का लाभ आज से यानी कि 1 अप्रैल से मिलना शुरू हो जाएगा। सीएम गहलोत ने राज्य budget की 210 घोषणाओं को गुरुवार को मंजूरी प्रदान कर दी थी और अब आज से नए वित्तीय वर्ष में इन घोषणाओं का लाभ जनता को मिल सकेगा। इन घोषणाओं में आज से राजस्थान के सभी राजकीय अस्पतालों में निःशुल्क ओपीडी और आईपीडी सुविधाएं 1 अप्रैल से शुरू हो सकती हैं। आपको बता दें कि शुरुआत में एक महीने तक इन सुविधाओं का परीक्षण किया जाएगा। चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा ने गुरुवार को ये जानकारी भी दी। राज्य में 1 अप्रैल से अब सभी श्रेणी में राजकीय चिकित्सा संस्थानों में निःशुल्क ओपीडी और आईपीडी की सुविधा शुरू हो जाएगी। शुरुआत में एक महीने की अवधि में व्यवस्थाओं का ड्राई रन किया जाएगा, जिसमें क्रियान्वयन में आने वाली समस्याओं को चिन्हित कर समाधान किया जाएगा। नए वित्तीय वर्ष की शुरुआत के साथ ही अब आज से राजस्थान में 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले उपभोक्ताओं को 50 यूनिट बिजली मुफ्त मिलेगी। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ashok gehlot की ओर से पेश किए गए budget में 50 यूनिट तक मुफ्त बिजली देने की घोषणा की गई थी। इसके अलावा budget में इस बात का भी प्रस्ताव पेश किया गया था कि सभी घरेलू उपभोक्ताओं को 150 यूनिट तक 3 रुपए प्रति यूनिट और 150 से 300 यूनिट तक 2 रुपए प्रति यूनिट की दर से बिजली दी जाएगी। और अब इन्हीं सब घोषणाओं पर आज से काम चालू कर दिया जाएगा। दरअसल budget में हुई घोषणा के अनुसार अब राजस्थान में मनरेगा योजना में 100 दिन के स्थान पर 125 दिन का रोजगार भी दिया जाएगा। तो वहीं इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना को पूरे राज्य में लागू किया जाएगा। इस योजना से दूसरे संतान पर 6000 रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी। इस योजना से हर साल लगभग 3.50 लाख गर्भवती महिलाएं प्रतिवर्ष लाभान्वित हो सकेंगी। वहीं केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने लालसोट दौसा की डॉक्टर अर्चना शर्मा की खुदकुशी मामले में अब हर पहलू की स्पेशल कमेटी द्वारा बारीकी से जांच कराने की मांग उठा दी है। शेखावत ने कहा कि यह खुदकुशी जरूर है, मगर इसे मैं हत्या कहूंगा। अपरोक्ष रूप से हत्या उन लोगों ने की है जिन्होंने सत्ता और प्रशासन का दुरुपयोग कर दुरूह परिस्थिति निर्मित की। सिलसिलेवार ट्वीट कर केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि अभी ज्यादा दिन नहीं हुए हैं, कोविड के दौरान डॉक्टरों ने अपनी जान दांव पर डालकर हमारे जीवन की रक्षा की थी। अगर राजनीति और प्रशासन उन्हें आरोपित करने लगे तो वो इलाज कैसे करेंगे। शेखावत ने यह भी कहा कि ये अमानवीयता ही सीमा लांघना है कि कर्तव्य पालन कर रही एक महिला चिकित्सक को प्रसूता की मौत का अपराधी साबित करने का प्रयास हुआ है। एक गोल्ड मेडलिस्ट डॉक्टर को इतना प्रताड़ित किया गया कि उसे आत्महत्या ही अपनी बेगुनाही का सबूत लगी। उन्होंने ये भी कहा कि डॉक्टर अर्चना शर्मा का सुसाइड नोट आंखें नम कर देने वाला है। उन्होंने लिखा है कि बेगुनाह डॉक्टर को प्रताड़ित ना करें।
वो ये भी लिखती हैं कि मेरे बच्चों को मां की कमी महसूस ना होने देना। मुख्यमंत्री के लिए शेखावत ने कहा है कि गहलोत जी, आपको ये सुसाइड नोट पढ़ना चाहिए और अपनी पार्टी और पुलिस प्रशासन का नहीं, न्याय का पक्ष चुनना चाहिए। इस घटना के हर एक पहलू की स्पेशल कमेटी द्वारा बारीकी से जांच भी अनिवार्य है। और राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के समर्थक पूर्व विधायक भवानी सिंह राजावत को कोटा पुलिस ने देर रात को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि राजावत पर वन अधिकारी रवि मीणा को थप्पड़ मारने का आरोप है। आरोप है कि पूर्व विधायक ने सड़क निर्माण को लेकर गुरुवार को वन विभाग के कार्यालय वो गए और वहां पर हंगामा कर दिया। भवानी सिंह राजावत की गिरफ्तारी के बाद अब भाजपा कार्यकर्ता थाने में एकत्रित हो गए हैं। कार्यकर्ताओं ने थाने के बाहर जमकर प्रदर्शन किया। इस दौरान भीड़ को तितर-बितर करने के लिए पुलिस को हल्का बल का भी प्रयोग करना पड़ा। इस मामले में पुलिस ने पूर्व विधायक राजावत और उनके समर्थक महावीर सुमन को नामजद किया है। इसी के साथ ही 10 से अधिक लोगों के खिलाफ भी प्रकरण दर्ज किया गया। प्रकरण दर्ज होने के बाद एमपी केसर सिंह शेखावत भी न्यायपुरा थाने पहुंचे, जहां इसकी जानकारी जब राजावत को लगी तो वो भी सीआई के चेंबर से उठकर एसपी से मिलने के लिए जाने लगे, लेकिन बीच में ही पुलिस अधिकारियों ने उन्हें रोक लिया। राजावत बोलते रहे कि जो मुझसे मिलने आए हैं उनके खिलाफ क्या प्रकरण दर्ज किया है, लेकिन एसपी ने राजावत की नहीं सुनी। तो वहीं पुलिस के अन्य अधिकारियों ने भी राजावत को समझाया, जिसके बाद उनको वापस सीआई के कक्ष में बैठा दिया गया। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। राजस्थान के दौसा जिले में एक महिला डॉक्टर की आत्महत्या का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। गुरुवार को पुलिस ने इस डॉक्टर की आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में एक बीजेपी नेता समेत दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि मरीज के पति ने कहा था कि उसने डॉक्टर अर्चना शर्मा के खिलाफ कोई एफआईआर नहीं करवाई थी, लेकिन इसके साथ ही उसने ये भी दावा किया कि एक अज्ञात शख्स ने एक कागज के टुकड़े पर उससे साइन करवाए थे। इसके बाद पुलिस ने दो लोगों की गुरुवार को गिरफ्तारी की। मृतक मरीज का पति लालू राम बैरवा एक मजदूर है और उसका ये कहना है कि मैंने शिकायत नहीं लिखी है, मैं एक मजदूर हूं, कोई मोटी बात होती तो पढ़ लेता। मैं तब तनाव में था और किसी ने मुझसे एक कागज के टुकड़े पर हस्ताक्षर करवा लिए थे, मुझे याद नहीं है कि वो कौन था। इसी बीच पुलिस ने डॉक्टर शर्मा के पति डॉक्टर सुनीत उपाध्याय द्वारा लगाए गए आत्महत्या और जबरन वसूली के आरोप में बीजेपी के पूर्व विधायक जितेंद्र गोठवाल, प्रदेश मंत्री और एक और शख्स राम मनोहर को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि दौसा जिले के नवागत एसपी रघुमार गुप्ता ने यह जानकारी दी कि हमें दोनों को गिरफ्तार कर लिया है हमने और टीमें मुख्य आरोपी बालिया जोशी की तलाश कर रही हैं। बता दें कि दौसा नवनियुक्त एसपी गुप्ता ने पूर्ववर्ती अनिल कुमार को बुधवार देर रात को डॉक्टर शर्मा की मौत पर हंगामे के बाद तबादला कर दिया गया था।
और वहीं बहुचर्चित फोन टैपिंग मामले में अब दिल्ली हाईकोर्ट से मुख्यमंत्री ashok gehlot को ओएसडी की राहत मिली है। आपको बता दें कि ओएसडी लोकेश शर्मा की गिरफ्तारी पर अब 9 मई तक के लिए रोक लगा दी गई है। दिल्ली हाईकोर्ट ने अंतिम सुनवाई के लिए 9 मई की तारीख तय की। साथ ही जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद की बेंच ने ओएसडी लोकेश शर्मा के खिलाफ किसी भी निरोधात्मक कार्रवाई करने पर रोक लगा दी है। इससे पहले 12 नवंबर 2021 को इस मामले में सुनवाई करते हुए कोर्ट के आदेश के बिना लोकेश शर्मा की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी गई थी। राजस्थान congress में 2020 के दौरान गहलोत और पायलट गुट के बीच कलह बढ़ने से अस्थिरता का दौर चल रहा था। उस दौरान ही कुछ लोगों की फोन टैपिंग हुई थी और ऑडियो से खुलासा होने के बाद अब एसओजी के मामले भी दर्ज किए गए थे। दावा किया गया था कि पायलट खेमे में congress नेता भंवरलाल शर्मा और गजेंद्र सिंह शेखावत के बीच सरकार को अस्थिर करने का षड्यंत्र रचा जा रहा है। कुछ समय बाद ही राजस्थान में congress आलाकमान की दखल के बाद गहलोत और पायलट खेमे में सुलह की गई। उसी दौरान दिल्ली में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत की ओर से दिल्ली पुलिस में शिकायत फोन टैपिंग की शिकायत की गई। इस मामले में जांच जो है क्राइम ब्रांच कर रही है और ओएसडी लोकेश शर्मा ने दिल्ली हाई कोर्ट में एक याचिका दर्ज कर मामले की जल्द ही सुनवाई की मांग की थी। याचिका में लोकेश शर्मा ने यह आशंका जताई थी कि पुलिस गिरफ्तार कर सकती है। दिल्ली पुलिस की अपराध शाखा ने पिछले 12 नवंबर को लोकेश शर्मा को पेश होने का नोटिस भी जारी किया था। साथ ही इस नोटिस में कहा गया था कि पेश नहीं होने पर गिरफ्तारी की जा सकती है। तो वहीं लोकेश शर्मा ने तबीयत खराब होने का हवाला देते हुए जयपुर से वो बाहर नहीं जाने की बात कहते नजर आए। अपराध शाखा की नोटिस के मद्देनजर लोकेश शर्मा ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी, लेकिन सुनवाई के दौरान दिल्ली पुलिस की ओर से हाईकोर्ट को आश्वासन दिया गया था कि जब तक कोर्ट का आदेश है तब तक गिरफ्तारी नहीं होगी। और वहीं राजस्थान के अलवर जिले में स्थित सरिस्का बाघ अभयारण्य में जंगलों में एक बार फिर से आग लगी है और यह आग बेकाबू हो चली, जिस पर काबू फिलहाल पा लिया गया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ashok gehlot ने शुक्रवार को यह जानकारी दी थी। गहलोत ने ट्वीट किया कि प्रशासन ने सरिस्का की आग पर मोटे तौर पर नियंत्रण कर लिया है और अब एक सीमित जगह पर थोड़ी आग बाकी है, जिसे जल्द ही बुझा लिया जाएगा। सीएम गहलोत ने एक और ट्वीट लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि सरिस्का जंगल में लगी आग को बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फोन पर भी बात हुई थी। मैंने उन्हें आश्वासन दिया था कि आग पर शाम तक या कल सुबह तक काबू पा लिया जाएगा। प्रशासन ने सरिस्का की आग पर मोटे तौर पर नियंत्रण कर लिया है। उन्होंने ये भी कहा कि सरिस्का के जिस क्षेत्र में आग लगी है वो पहाड़ी इलाका है, जहां दमकल की गाड़ियां पहुंचने में परेशानी आई थी और अब हेलीकॉप्टर के इस्तेमाल से आग पर काबू पाया गया है।
आपको बताते चलें कि 400 से ज्यादा वनकर्मी और ग्रामीण लगातार इस कार्य में सहयोग कर रहे हैं। साथ ही ये भी बता दें कि सरिस्का के जंगलों में रविवार शाम को यह आग लग गई थी, जो कि लगभग 10 वर्ग किलोमीटर इलाके में फैली थी। आग बुझाने के लिए वायुसेना के दो हेलीकॉप्टर की मदद ली गई। हालाँकि रविवार की शाम को लगी आग पर सोमवार को काबू पा लिया गया, लेकिन ये बाद में फिर से भड़क गई और तब वन विभाग के आसपास के गाँव के लोगों को जंगल में नहीं जाने की उन्हें सलाह दी गई, क्योंकि आग जहाँ लगी है वहाँ पर चार बाघ और पाँच शावक घूमते हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि अलवर जिले में स्थित सरिस्का अभयारण्य में 27 बाघ और कई अन्य जानवरों की प्रजातियाँ भी मौजूद हैं। तो वही बात करें कोरोना की, तो कोरोना केस कम होने के बाद अब केंद्र और राज्य सरकारों ने लागू सभी पाबंदियों को हटा दिया गया है। दो साल बाद आज से Rajasthan board of secondary education की दसवीं की परीक्षाएँ भी शुरू हो गई हैं। दसवीं की परीक्षा का पहला पेपर अंग्रेजी का हुआ। माना जा रहा है कि प्रदेश में करीब 11 लाख छात्रों ने 6000 सेंटर पर परीक्षा दी है। परीक्षा सुबह नौ बजे से शुरू होकर ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक चली। दो साल बाद परीक्षा देकर सेंटर से निकले छात्रों में उत्साह देखा गया है। परीक्षार्थियों ने यह भी बताया कि उम्मीद के विपरीत अंग्रेजी की परीक्षा बहुत आसान आई थी। छात्रों के अनुभव साझा करते हुए सामने आया है कि परीक्षा देकर छात्रों को मजा आया। उन्होंने अंग्रेजी के पेपर को काफी सिंपल पेपर बताया। साथ ही छात्रों का ये भी कहना था कि भले ही ऑनलाइन पढ़ाई चल रही थी, लेकिन कोर्स को पूरा किया और अच्छे से पढ़ाई की, इसीलिए अंग्रेजी का पेपर अच्छा गया। हालाँकि परीक्षा परिणाम आने के बाद ही स्थिति साफ हो पाएगी। जानकारों की माने तो प्रदेश में अच्छा परिणाम चुनौती हो सकता है। उनका ये भी कहना है कि दो साल से परीक्षा नहीं हुई थी, छात्र बिना परीक्षा दिए ही दसवीं क्लास में आ गए थे और नौवीं कक्षा में फेल होने वाले छात्र भी प्रमोट होकर दसवीं में पहुँच गए थे। अब आपको बता दें कि बोर्ड की परीक्षाएँ 26 अप्रैल तक जारी रहेंगी। राजस्थान बोर्ड ने छात्रों की समस्याओं के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिए हैं। और राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले के निम्बाहेड़ा सदर पुलिस थाना पुलिस ने बुधवार की रात को बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया। पुलिस ने एक एटीएस के साथ मिलकर मध्य प्रदेश के रतलाम के तीन लोगों को पकड़ा है। उनके पास से बम बनाने का सामान बरामद हुआ। साथ ही पुलिस सूत्रों का यह कहना है कि युवकों के पास से आठ किलो आरडीएक्स के साथ अन्य वस्तुएँ भी बरामद हुई, जो बम बनाने में काम आती हैं। शुरुआती जाँच में बताया जा रहा है कि जयपुर में ब्लास्ट करने की योजना थी। तो वहीं गुरुवार की सुबह एटीएस एडीजी अशोक राठौड़ चित्तौड़गढ़ पहुँचे और आगे की जाँच जारी है। हालाँकि पुलिस इस बारे में अभी कुछ भी बताने से इनकार कर रही है, लेकिन अंदरूनी सूत्रों से पता चला है कि जो व्यक्ति पकड़े गए हैं किसी आतंकवादी संगठन से जुड़े हुए हैं और निम्बाहेड़ा के कुछ लोगों के जरिए वो जयपुर में सीरियल ब्लास्ट की प्लानिंग कर रहे थे।
इन लोगों को बम बनाकर सप्लाई करना था। इससे पहले ही तीनों निबाहेड़ा सदर पुलिस के हत्थे चढ़ गए और सभी आरोपी कार में सवार थे। आरोपियों के पास से बरामद सामग्री में टाइगर के साथ साथ आपको बता दें कि टाइमर बरामद हुआ है और साथ साथ आरडीएक्स भी पुलिस ने बता बरामद किया है। दरअसल पुलिस शहर में नाकाबंदी कर रही थी और इसी दौरान शक के आधार पर पुलिस ने इनकी कार रोकी। जब कार रोकी गई तो तीनों युवकों से पूछताछ की गई। संतोषप्रद जवाब नहीं मिलने पर गाड़ी की तलाशी ली गई, जिसमें टाइमर और आरडीएक्स देखकर पुलिस के भी होश उड़ गए थे। साथ ही तत्काल ही तीनों को हिरासत में ले लिया गया। पुलिस अधीक्षक को इसकी जानकारी दी गई और इसके बाद एटीएस से जुड़े अधिकारी भी निबाहेड़ा पहुँच गए। तभी तीनों से पूछताछ कर रहे थे और इसी के साथ ही किस आतंकवादी संगठन से इनके संबंध है और इनकी आगे क्या प्लानिंग थी, इसके साथ साथ निबाहेड़ा में कौन कौन इस प्लानिंग में शामिल था, ऐसे तमाम सवाल इनसे पूछे गए। और बता दें आपको कि फेसबुक पर अनजान महिला से दोस्ती करना नौका तहसील के एक congress समर्थित सरपंच को भारी पड़ गया है। खबर है कि महिला ने पहले ढाई लाख रुपए लिए और उसके बाद रेप केस में फंसाने की धमकी देकर 50 लाख रुपए देने की डिमांड रख दी। परेशान जनप्रतिनिधि ने पुलिस को सूचना दी और जसरासर पुलिस ने इस महिला को गिरफ्तार कर लिया है। जसरासर के सरपंच रामनिवास ने बताया है कि वो समाज सेवी के रूप में सोशल मीडिया पर पोस्ट अपलोड करता रहता है और इसी दौरान ऋतु चौधरी उर्फ रेवती नाम की इस लड़की ने जान पहचान बढ़ा ली और फिर वो बात करने लगी। इस लड़की ने दिसंबर 2021 से अब तक कई बार रुपए भी लिए हैं। सवा दो लाख रुपए वापस लौटाने के नाम पर मांग लिए और अब रेप केस में फंसाने की धमकी देकर 50 लाख रुपए की डिमांड की गई। आपको बता दें कि पुलिस ने इस मामले में 9 मार्च को एक रिपोर्ट दर्ज की है, जिसके बाद ये जांच में पता चला है कि ब्लैकमेल कर 50 लाख रुपए की ठगी की गई। इसके बाद पुलिस सक्रिय हो गई और सरपंच और महिला के बीच 10 लाख रुपए देने की बात तय हुई। सरपंच महिला के बताए अनुसार रुपए लेकर पहुँचा। इस दौरान पुलिस ने ऋतु चौधरी को 10 लाख रुपए के साथ गुरुवार की रात को गिरफ्तार किया है। गैंग में शामिल अन्य सदस्यों के बारे में फिलहाल पता लगाया जा रहा है। वहीं राजस्थान के उदयपुर और उसके आसपास के इलाकों में कोरोना की तरह ही अब कुत्तों में पार्वो वायरस बहुत तेजी के साथ फैलने लगा है। कोरोना एक दूसरे के संपर्क में आने से मनुष्य में फैल रहा था और अब पार्वो वायरस कुत्तों से कुत्तों में फैल रहा है। दरअसल कुत्तों के शरीर में ये वायरस अमाशय और आंत को सक्रिय कर रहा है।
साथ ही आपको बता दें कि इससे कुत्तों का खाना पीना छूट रहा है और भूख से कुत्ते मर रहे हैं। डॉग लवर्स इसको लेकर काफी परेशान नजर आ रहे हैं। साथ ही आपको बताते चलें कि पशु चिकित्सकों के मुताबिक अब तक जांच में जो सामने आया है कि उससे अच्छी बात नहीं है और साथ ही ये वायरस सिर्फ कुत्तों को ही संक्रमित कर रहा है। बाकी सभी जानवर जैसे बैल, बकरी, गाय, घोड़ा या ऊंट पूरी तरह इस वायरस से सुरक्षित हैं। उदयपुर में चेतक सर्किल स्थित सबसे बड़े पशु चिकित्सालय में डॉक्टर संजय जैन ये बताते हुए सामने आए हैं कि 15 मार्च के बाद अस्पताल में इलाज के लिए आने वाले कुत्तों की तादाद अचानक से छह गुना तक बढ़ गई है।